इन दिनों अगर बात की जाए खिसारी लाल यादव की तो आए दिन उनकी कोई ना कोई चर्चा सामने आती रहती है बता दें आपको की खिसारी लाल यादव इन दिनों अपने कई बातों को लेकर चर्चे में हैं जहां उनके कई गाने आ रहे हैं अलबम आ रहे हैं तो वो कई सारी फिल्मों की शूटिंग में भी बिजी हैं और हर कोई उनकी आने वाली फिल्मों को लेकर काफी ज्यादा एक्साइटेड है वहीं अगर बात करें उनके फिल्मों की तो बता दें आपको की साल 2018 में आई उनके फिल्म दबंग सरकार ने काफी ज्यादा तहलका मचाय और लोगों को ये फिल्म खासा पसंद आई लेकिन अगर बात की जाए खिसारी लाली आदव की पुरानी फिल्मों की तो वो भी इन दिनों काफी चर्चे में हैं और साथ ही साथ उनके फिल्मों के गाने हमेशा सही चर्चे में रहते हैं और लोग उन्हें देखना सुनना और उसके बारे उसको उस पर ठिरकना काफी पसंद करते हैं तो वहीं हाली में उनकी पुरानी फिल्म मुकदर जो जिसमें की काजल रागवानी और खेसारी लाली आदव थे उस फिल्म में उस फिल्म का एक गाना है सहजादा के संग सहजादी और इस गाने को अब तक 7 करोड से ज्यादा व्यूज मिल चुके हैं और साथ ही लोग इन्हें काफी पसंद भी कर रहे हैं एक साथ तो यह कहना भी गलत नहीं होगा कि काजल खेसारी की जोड़ी भोजपुरी इंडस्ट्री में काफी अलग मानी जाती हो और काफी अलग है भी और यह हमेशा ही अपने फैंस के लिए कुछ नया और कुछ अलग कर करते हैं हाला कि बता दें आपको कि इन दिनों खेसारी काजल फिलहाल अलग-अलग फिल्मों की शूटिंग कर रहे हैं जहां खेसारी लार यादव फिल्म जाल की शूटिंग में बिजी है जिसमें की उनके साथ शुभी शर्मा नजर आने वाली है तो वहीं काजल रागवा में ऐसा कहा जा रहा है कि इन दोनों की और भी कई सारी फिल्में आपको देखने को मिलने वाली है लेकिन जिस तरह से इस गाने को व्यूज मिले है साथ करोड ये कहना गलत नहीं होगा कि सारी काजल की जोड़ी बोजपूरी इंडस्ट्री में काफी ज्यादा पॉपलर है और दोनों के बीच काफी अच्छा बॉंड देखने को मिलता है और दोनों की दोस्ती देखते ही बनती है हाला कि दोनों की अपनी परसनल लाइफ है और अपनी फैमिली से दोनों ही काफी प्यार करते हैं लेकिन इन दोनों की बॉंडिंग हमेशा ही रील और रील दोनों ही कि आपको ये गाना कैसा लगा